Stenographer kaise bane, stenographer के क्या कार्य होते हैं, stenographer गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से करें या फिर प्राइवेट इंस्टीट्यूट से करने के उपरांत कौन सी जॉब मिलती है। Stenographer होता क्या है? इसमें एक Shorthand लिखने की एक विधि है जिसमें सामान्य लेखन की अपेक्षा अधिक तीव्र गति से लिखा जाता है। इसमें छोटे प्रतीकों का उपयोग किया जाता है। Stenographer से आशय है कि तेज और संक्षिप्त लेखन। Stenographer करने से जॉब कहाँ पर मिलती है? Stenographer करने से आप अपने डिस्ट्रिक्ट ऑफिस में, यानी कि कलेक्टर ऑफिस में, कोर्ट में, तहसील में, जितने भी गवर्नमेंट ऑफिस हैं सभी में, नगर निगम में, यूनिवर्सिटी और कॉलेजों में, सभी जगह एक Stenographer की ज़रूरत होती है जो सभी कार्य को एक विधि द्वारा लिखता है। Stenographer course करने के बाद जॉब कैसे मिलती है? एसएससी द्वारा हर साल Stenographer की पोस्ट निकलती है, जिसमें आपको फॉर्म भरना होता है। फॉर्म भरने के उपरांत आपका एक टेस्ट होता है। उस टेस्ट को क्लियर करने के बाद आपको Stenographer का टेस्ट होता है, उसे करने के बाद आपकी जॉब लग जाती है। इसी प्रकार की जो प्रोसेस स्टेट लेवल पर होती है, स्टेट लेवल पर भी सरकारी दफ्तरों में, यूनिवर्सिटी कॉलेजों में, सभी जगह एक Stenographer की ज़रूरत होती है। इसके अतिरिक्त कोर्ट और मिनी सेक्रेटरीट में भी एक Stenographer की ज़रूरत होती है। Stenographer करने के बाद क्या अपना कार्य भी कर सकते हैं? क्या अपना रोज़गार भी कर सकते हैं? यस, Stenographer करने के बाद आप तहसील और मिनी सेक्रेटरीट में अपना योगदान दे सकते हैं, वहाँ पर एप्लीकेशन लिख सकते हैं और वहाँ से अर्निंग अच्छी खासी कर सकते हैं। Stenographer course कैसे करें? Stenographer course ITI द्वारा करवाए जाते हैं। यह दो प्रकार से होते हैं, एक इंग्लिश, दूसरा हिंदी। अगर आप Stenographer हिंदी से करते हैं, टेस्ट देने के लिए जाते हैं, वहाँ पर आपका टेस्ट हिंदी में ही होगा। आपका जो Shorthand लिखना होता है वो हिंदी में लिखना होगा। अगर आप इंग्लिश में यह डिप्लोमा करते हैं, जब आप टेस्ट देने जाते हैं, वहाँ पर आपका जो Shorthand होगा वो होगा इंग्लिश मीडियम। गवर्नमेंट से डिप्लोमा करने में आपको क्या फ़ायदे हैं? ITI से डिप्लोमा करने में आपको सबसे कम फीस लगती है। इसके अतिरिक्त अगर आप प्राइवेट्स करते हैं, वहाँ पर आपको फ़ीस कुछ ज़्यादा ही पे करनी होगी। एक गवर्नमेंट जॉब में Stenographer की क्या सैलरी होती है? एक Stenographer की जो गवर्नमेंट में सैलरी होती है वह शुरुआत में पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार के बीच में होती है। इसके उपरांत सैलरी बढ़ती जाती है।